हेलो मेरा नाम दीपक केड़कर है और मैं सेकेडरिस्ट हूं इतनों धेरेपिस्ट हूं एगलपी ट्रेनर और बिजनेस कोच हूं आज मैं आपको बात करने मालूं आपसे वह है कि अपने बदन में जो दर्द होता है तो वह दर्द क्यों होता है मतलब काफी सारे पेशन्स मेरे पास में जो आते हैं वह बोलते रहते हैं कि हमें दर्द है मतलब दर्द जैसा सिर्दर्द होता है headache होता है किसको migraine है किसको बदन में दर्द होता है किसको कंदों में दर्द होता है तो सब रिपोर्ट्स जो है वो निल आते हैं और वो निल आने के बाद में भी उनको तखलिप तो होती रहती है तो यह तकलिव होती क्यों है इतनी सारे दर्द होते है और वो उनको जूप नहीं बोर रहे है करी लेडी क्वादि वो अभी तिसको जोडो में दर्थ काती होते रहता है, कोई वैक्ति जो है उनको trigeminal neuralgia नमका दर्थ होता है, मतलब लेक आधा शेहरा जो है, तो उसको दर्थ होता है और वो कोई जो नर्थ अपनी है, trigeminal नर्थ, उसके उपर सुजन आने से होता है, कितने सारे लोगों को आधा स अर्दशीशी, आदेसर दर्द की बेमारी होती है, फिर एसिडिटी, आनाक्ष का पचन नो होना, जाती में जलन होना, पेट में जलन होना, वो बीमारी रहती है, और दर्द काफी जार लोगों को रहता है, अब यह दर्द जो है, और एक है, कंदो में दर्द जो है, वो भी का शाम को जादा होता है अभी होता क्यों है लोग मेरे पास में जब किसको रेफर करते है ना तो लोग बोलते हैं अभी आपको कुछ नहीं मिल रहा है सब रिपोर्स नार्मल है तो भी ऐसा कर आप देखो कि कोई साइकोलोजिकल प्रॉब्लम है कि यह सब साइको सोमेटिक प्रॉब्लम साइको मतलब माइन सोमा मतलब मोड़ी साइको सोमेटिक प्रॉब्लम है और दिमाग में जो भी कुछ कॉछ कॉन्वरेशन स्चिलते रहते है जो भी कुछ हम स्वा समवात करते हैं, अपने आप से समवात करते हैं, वो समवात की वजह से कुछ ना कुछ internal ऐसे जो चेंज़ दोती है, इसके वज़ दर्द होता है, हम तो यह देख, हम तो यह बोलते हैं कि आपके दिमाग में अंदर समवात क्या चालू है, सबसे बड़ा चाला समवात लुक्तर होता है, वो रहता है इस सेल्फ क्रिटीसिजम मतने अपको दोष देना, जोट इढ़ाना, छोटाब जोटी बात के उपर हम अपने आपको दोशी ठहराते हैं, दोशी मानते हैं, और उसके इलिए फिर अपने आपको मार लेते हैं तो यह मुंद हम द मतलब कि वही तो आप घलत हो, या क्रिटिसेस करना, दोश बताना लोगों के और आपस में संवन बिगाड़ना, तो इसके वज़े से भी काफी जिमाग में हलचल मच्छे, मतलब हलचल मच्छी है और वो हलचल मच्छने के कारण प्राब्लेम सतने जिमाग में होते रहते हैं, प्रिजात है कि भई खुननस, दिमाग में खुननस रखना, किसने कुछ तभी कर दिया, किसने कुछ आपको बोल दिया, आट दिन पहले किसने बोल दिया, एक मेना पहले किसने कुछ बोल दिया, किसने अपमान कर दिया, इंसल कर दिया, और वो फिर अपने दिमाग में रख लेंगा है और वह खुर्मन जनब तकलीत देने वाली बात होती है, कि जिए वो व Así अपने वेक्ति से बातशीत करते हैं , जो अपने दिमाग में चल रहा है उसके हातने साफ साफ clear कर दालते है, उसको मतलब उसमें, बातशीत करने के बाद में उसमज्जबादे देते है अपना मन हलका कर लेते हैं, उसका भी जो है, और अपने बीच में जो कोई दिवार खड़ी है, वो क्लियर कर जोते हैं, तो काफी सारा ठीव हो जाएगा, एक तो लोगों को क्रिटिसाइज करना, लोगों को दोशी मानना, या लोगों को दोश देना, ये बहुत भी बड़ा स साल पहले मुझे की वेक्षी ने मेरा अफमान कर दिया, मेरा इंसल कर दिया, भी मैं उसको छोड़ूंगा नहीं, सब लोगों के सामने मैं उसको कुछ ना कुछ बताओंगा, मैं अभी दो साल होगे भी तू खुन्नस पकड़ के बैठा हुआ है, तेरी productivity जो है, उत्पादन क्षमता, या उत्पादगरता कम हो चुकी है, जिमाग में बार बार गोई विचार आते है, कितने बखड़ के बैठा हुआ है, उसने वो जो किया, उसने जो भी बोला हूंगा, आप अपने जिमाग में क्यों पकड़ के बैठा है, एक तो उसके साथ में जाके साफ करो, बा वह बहुत चुटती होंगी, मैंने ऐसे गलती नहीं करना चीए, कोई immoral काम किया होंगा, कोई घलत काम किया होंगा, चोरी की होंगी, कोई छुपा होंगा किस से, ट्रांसपरंस ही नहीं होंगी, तो वो भी मेरे दिमाग में चालू रहता है, क्योंकि देखो, होता क्या है कि हम लोगों से कभी सारी बाचे चुपाते है, और अपने आप से बात चुपा नहीं सकते, अपने आप में तो दिमाग में चलते रहता है, तो वो कितने दिन हम पकड़ के बैठेंगे, ऐसा बोले जाता है कि आप जितने दिन, यह सब अधुर्णापन दिमाग में रखेंगे, यह इनकंप्लीटनेस दिमाग में रखेंगे, तो आप एक रेंड फ्री स्पेस वो दे रहे दिमाग के अंदर, इसका आपको किराय भी नहीं मिद रहा, मतलब आपका दिमाग फिर काम नहीं करता, तो हम बोलते हैं को शाम को मैं ठक गया, शाम को मुझे बहुत ठकान आ रही है, और मुझे अच्छा है नहीं लगता है, और सेल्फ एक्स्प्रेशन जैसा कुटका जो अनुवाँ आता है, अच्छा जीवन जीने का वो नहीं है, तो ऐसे हम काफिशारे बाते बोलते रहते हैं, तो यह हम एकदम ट्रांस्परेंस ही रखेंगे, पूरा ट्रांस्परेंस, मतलब कोई आरपार, पारद्र शक्ता, कोई दिमाग में अंदरभार कुछ भी नहीं है, वो यह रखेंगे, ऑनेस्टी से व्यवार करेंगे, लोगों के साथ में ऑनेस्टी, प्रामानिक्ता, अपने आप के साथ में प्रामानिक्ता, और यह व्यवार हम इधी कंटिनियोसली, हर्दम के लिए हम करते रहते हैं, तो होँगा क्या, दिमाह खाली रहेंगे तो जाहन जूट बोलते रहते है अपने आप से चुपाते हैं लोगों से चुपाते है हमको बहुत असको उसके अपर काम करना पड़ पड़ता है छुपाने की क्योंकि मेरक रिश्वपाया क्या ये सोचना पड़ता है और उसमें कफी सारा तो जब जब ऐसे हमारे पास में लोग आते हैं, जब कोई मेरे पास में काउंसिलिंग के लोग आते हैं, तो यह हमको काउंसिलिंग होना है, जैसा बदन में बहुत टेंशन आते रहता है, चिल्चिरापन है, इरिटेबिलिटी है, फिर नीम नहीं आती, नीम जल्दी नहीं आ माइगरेन है फिर किया लोगों से पट्टी नहीं है आपस में पट्टी नहीं है फिर दिमाग में चिंता के विचार आते हैं टेंशन आते हैं तो ऐसे जो भी कोई प्रॉब्लेम्स है तो यह प्रॉब्लेम्स दिमाग में जो भी कॉन्वर्टेशन चल रहे हैं दिमाग में जो लोगों को लिसन करते हैं, सुनते हैं, जब लोग अपने आपको खाली करते हैं, खुद को सब पूरा खाली कर देते हैं, तो आधातर पर उनका वैसे ही काम हो जाता है, दवाई के उनको जरूप में रहते हैं, अकसर में दवाई लिखता नहीं, वे लोगों को, दोलता कि नही उसको कोई techniques are, जिसमें past bad memories वो कैसी type करना, वो हम टेख्णीक तेट करवाते हैं, तो वो करो, या फिर हम लोगों को एक साथ में बढूँदा दे, और ग्रुप में psycho therapy होती है, गुरुप में counseling होता है, तो वो करते हैं, अधिसा लोगों को आराम मिलता है, तो आप जरूर ये आपको ये वीडियो अच्छा लगता है, तो जरूर लोगों को शेर कीजिएगा, लाइक करो, लोगों को इंफार्म करो, ताकि ज्यादा से ज्यादा ये लोग तेखेंगे, थैंक्यो बेरे मच्छ